Hello friends, कैसे हैं आप सब। I hope आप बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ लौकी और प्याज का ऐसे नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूं जिसे आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। अगर आप समोसा कचौरी खाने के शौकीन हैं तो आपको ये बहुत पसंद आएगी। video pasand आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बॉल लेंगे, उसमें एक कटोरी डाल रही हूँ मैं गेहूं का आटा। आप गेहूं के आटे की जगह मैदा का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर अपने नाश्ते को आप हेल्दी बनाना चाहते हैं तो गेहूं के आटे का यूज करें। और इसमें मैं तीन चम्मच डालूंगी चावल का आटा। चावल का आटा अगर नहीं हो तो आप सूजी का भी यूज कर सकते हैं। चावल के आटे के डालने से क्या होगा, हमारा जो नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। अब मैं इसमें कुछ मसाले डालूंगी। आधा चम्मच डाल रही हूँ नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल। वन फोर टी स्पून डाल रही हूँ लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ी सी हल्दी जिससे कि हमारे नाश्ते में कलर अच्छा आए। एक चम्मच डाल रही हूँ मैं सफ़ेद तिल, अगर हो तो ज़रूर डालें क्योंकि इससे जो हमारा नाश्ता है ना देखने में बहुत सुंदर लगता है और खाने में भी जब ये मुंह में आते हैं ना बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं और सबसे लास्ट में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, ज़्यादा पानी एक साथ डाल देंगे तो हमारा जो घोल है इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो हमारा जो घोल है बनकर तैयार है। मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। इसी तरीके का हमें घोल चाहिए। अब हम इसे रख देते हैं साइड। तो मैंने एक और मिक्सिंग बॉल ले लिया है और यहाँ पे मैंने दो आलू लिए थे मीडियम साइज के और उनको मैंने कद्दूकश करके ले लिया है। आप चाहे तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं। मैश इस तरीके से करें कि इसमें एक भी मोटी गुठलियां नहीं होनी चाहिए। इसको अपने बॉल में ट्रांसफर कर लेते हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून लिया है मैंने नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। आधा चम्मच लिया है मैंने अमचूर पाउडर, इसकी जगह आप चाट मसाला का भी यूज कर सकते हैं। और दो पिंच लिया है मैंने हींग। हींग से भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको उसका फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे साबुत जीरा, इससे भी बहुत ही अच्छा सा इसमें टेस्ट आता है। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच लिया था साबुत धनिया, इसको मैंने क्रश करके ले लिया है। इस नाश्ते में इसका बहुत ही अच्छा क्रंची सा फ्लेवर आता है जब हम इसको खाते हैं, इसको जरूर डालें। एक मैंने हरी मिर्च ली है, इसको इस तरीके से बारीक बारीक कट कर लिया है। अगर घर में बच्चे हैं हरी मिर्च नहीं खा पाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं, इसको भी डाल देते हैं इसके अंदर। और यहाँ पर एक मीडियम साइज की मैंने प्याज ली थी, इसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें बारीक कटा हरा धनिया। अब हम इसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप चाहे तो स्पून की हेल्प से भी कर सकते हैं, लेकिन हाथ से बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है।
आप चाहे तो यहाँ पर नमक मिर्च अपने तीखे के हिसाब से चेक करके देख सकते हैं, कम लगे तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। ये लीजिए हमारी स्टफिंग रेडी है, रख देते हैं साइड। तो मैंने यहाँ पर क्या करा था, एक लौकी ली थी मैंने थोड़ी सी, उसको इस तरीके से स्लाइसेस में पतला पतला कट कर लिया है। और दो मैंने प्याज ली थी, उनको भी इस तरीके से हम सलाद के लिए काटते हैं ना, इस तरीके से स्लाइसेस में कट कर लिया है। अगर आप अनियन नहीं खाते हैं तो आप लौकी से बना सकते हैं, आप बैंगन का भी यूज कर सकते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर एक स्लाइस ले ली है और ये मैंने लिया है टोमेटो केचप, एक स्पून लेंगे टोमेटो केचप, इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। ये देखिए, आप टोमेटो केचप की जगह हरी चटनी का भी यूज कर सकते हैं या फिर आप इसको बिना टोमेटो केचप या हरी चटनी के भी बना सकते हैं। इसको हमने अच्छे से इस पर स्प्रेड कर दिया है। अब क्या करेंगे, हमने जो फिलिंग बनाई है ना, इसको लेंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी हम रख देंगे इस तरीके से। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। इस तरीके से इस पे हम सेट कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसको कर लिया है। एक और मैं आपको करके दिखा देती हूँ। तो इस बार मैं ले रही हूँ लौकी की स्लाइस, तो इस पर भी हम टोमेटो केचप लगा सकते हैं। फिर से फिलिंग लेंगे और इस पर इस तरीके से सेट कर देंगे। तो ये देखिए ये रेडी है और इसी तरीके से हम सभी को बना लेंगे। तो ये लीजिए हमने अपने सभी नाश्ते बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम करेंगे अपने आगे का काम। तो यहाँ पर गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा दिया है, इसमें डाल दिया है ऑयल। तो ये जो हमारा बैटर है इसको एक बार हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और हमने जो ये स्टफिंग बनाकर तैयार की थी ना, इसको इसके अंदर डिप करेंगे इस तरीके से, इसको इससे कोट कर लेते हैं और इसको निकालेंगे। और जिधर प्याज या फिर हमारी लौकी है ना, उधर की साइड से इसमें ऐसे डाल देंगे। आप चाहे तो हाथ से भी कर सकते हैं, हाथ से करने में सुविधा ज़्यादा रहती है। डिप करेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। इसी तरीके से हम अपने सभी नाश्ते इसके अंदर डाल देंगे। तो लीजिए इसके अंदर मैंने जितने नाश्ते आए थे एक बार में डाल दिए हैं। इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए ऑयल हमें अच्छा गर्म चाहिए और फ्लेम मीडियम और मीडियम हाई पर ही रखेंगे। कम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे तो ये अपने अंदर तेल एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो मैं इसे सैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके का स्पैचुला लेंगे और इसके ऊपर ऐसे गर्म तेल डालते जाएंगे ताकि ये साथ साथ ऊपर से भी फ्राई हो जाए और दोनों तरफ से क्रिस्पी गोल्डन होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो मैं इसको इस तरीके से इनके ऊपर तेल डालती रही थी तो ये ऊपर से भी हल्के गोल्डन हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक फोर्क लेंगे और उसकी हेल्प से इनको हम पलट देंगे और दोनों तरफ से इन्हें गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों तरफ से गोल्डन हो गए हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं इन्होंने बहुत ज़्यादा ऑयल भी अपने अंदर एब्जॉर्ब नहीं किया है। और इसी तरीके से हम सभी नाश्ते बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे सुपर क्रिस्पी मज़ेदार सा नाश्ता बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो मैंने यहाँ पे ली है सर्विंग प्लेट, इसको मैं इसमें सर्व कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, कैसी लगी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं। video pasand आई हो तो video को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें।
तो इसको मैंने यहाँ पे सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ। तो एंजॉय करें और इसको आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching my video. मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड।